अवधेश जी, आपसे बात शुरू करूंगा। जिन पर भी आरोप लगे उन्होंने बहुत कहा तो सार्वजनिक मंचों पर यही कहा कि मेरे ऊपर आरोप गलत हैं, मैं निर्दोष हूं, मेरा भरोसा न्यायपालिका में है। इसी ढंग के शब्द सब बोलते हैं। ठीक, ये मैं अपने पूरे जीवन में, पत्रकारी जीवन में पहली बार मैंने इतनी अभद्र शब्द और इतने गंदे अंदाज में मुस्कुया मुस्कुया के, क्या कब हुआ, क्या क्या हुआ, कैसे हुआ, ये क्या तमाशा कर रहे हैं लोकतंत्र में। अवधेश जी।
जी अमिताभ जी, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। देखिए, जिस प्रकार से जो बृजभूषण सिंह ने जो अपना बात कही है मंच से, पहले तो हमें ये जानने की आवश्यकता है क्या परिस्थितियां थी उस समय, किन परिस्थितियों के आते हुए उन्होंने ये बात कही है। देखिए, जब कोई व्यक्ति परेशान होता है, उस पर झूठे आरोप लगाए जाते हैं, तो अपनी साफ सफाई देने का उसका हक बनता है। जिस तरह से बृजभूषण जी ने बात कही है, अपने बचाव के आगे करी है उन्होंने ये वाली बात। जिस तरह आपने देखा होगा जंतर मंतर में जो पहलवान बैठे हुए हैं, जो आज उन पर आरोप लगा रहे हैं, उनकी आपने बातें सुनी।
जी
कभी कहते हैं कि दस लड़कियां थी, कभी कहते हैं दस से वो हजार हो जाती हैं। वो एक बात पे ही नहीं टिक पाते, जबकि उनकी हर बात को माना गया। खेल मंत्रालय ने उनके लिए एक अलग से समिति गठित करी सात लोगों की, और उन्हीं के अनुसार उसमें लोगों को रखा गया।
जी अवधेश जी, ठीक है अवधेश जी, मसला ये नहीं एक थी, दस हजार थी, पचास हजार थी, एक बच्ची भी है तो भी उतना ही अक्षम्य अपराध है, ये बात समझ लीजिए।
जी
एक दूसरी बात, वो बहुत परेशान है तो बी पी की गोली खाओ, रेस्ट करो। परेशान होने के बाद ये छूट नहीं दे सकते हम, क्या ऐसा बोलोगे? एक बात समझ लो, फिर मैं पहलवान साहब के पास चलूंगा, फिर बाकी दोनों अपने पैनलिस्ट के पास आऊंगा। अवधेश जी, एक बात समझ लीजिए, बृजभूषण भाजपा में है इसलिए आपको उनका बचाव करना पड़ रहा है, अलग बात है, लेकिन एक बात जान लीजिए, अरे सुनो भाई, एक बात हमेशा गांठ बांध लीजिएगा, हम इस तरफ की जगह उस तरफ होते, किसी पर आरोप लगाते हमारे परिवार की कोई बेटी, और वो भरे मंच से ऐसा बोलता तो हमारे आत्मा को कष्ट होता कि नहीं। एक दूसरा प्रश्न जो मैंने शुरुआत में कहा, भाजपा हो कांग्रेस हो, इससे मेरी सेहत पर क्या फर्क पड़ता है? बृजभूषण किसी पार्टी में होते, मैं मेरी आलोचना यही रहती, मैं उस आदमी उस तरह का पत्रकार ही नहीं कि भाजपा वाला इसलिए छोड़ दो, कांग्रेस वाला इसलिए पकड़ लो ना, जो गलत है सो गलत है। मान लीजिए हर मोहल्ले में, एक मिनट, हर मोहल्ले में रेप के आरोपी ऐसा ही तखत लगा ले, माइक लगा ले, और जिस भी बच्ची ने आरोप लगाया उसके बारे में ऐसे सवाल करने लगे मुस्किया मुस्किया के, अवधेश जी, तो पूरे हिंदुस्तान की शक्ल क्या बनेगी? इस बात का अंदाज है?
जी
इस बात का अंदाज है?
कान फट जाएंगे इस देश के। वरुण गुर्जर जी
जी नमस्कार।
नमस्कार। आ, कल माहौल मुझे लगा था कि शायद अब सुलझ जाएगा, क्योंकि दोनों पक्षों ने कहा था कि हम नार्को कराने को तैयार हैं, हम लाई डिटेक्टर से गुजरने को तैयार हैं, हम पॉलीग्राफी टेस्ट कराने को तैयार हैं।
जी।
फिर ये अचानक से ये आ गया। ये मसला सुलझेगा कि नहीं सुलझेगा भाई, क्या लग रहा है?
लग गया क्योंकि पहलवानों की डिमांड आप देख रहे हो लगातार पहले दिनों से ही बदलती जा रही है और वो संविधान से हटके मांग कर रहे हैं बार बार। वो कह रहे हैं कि नार्को टेस्ट आपको भी पता है ये पुलिस का काम है। अब दोनों पक्ष राजी हो गए हैं तो अब इसमें कानूनी पेच आएगा कि भाई नार्को टेस्ट क्यों कराना है। उसके अलावा पुलिस इन्वेस्टिगेशन करे बहुत गहराई से, वो बार बार हर जगह जाके हर उस लड़की के पास जा रही है, हर लोगों को इकट्ठा कर रही है जितने उस दौरान वहां थे जहां पे इन्होंने अपने लिखाया कि हमारे साथ यहाँ पर ये हुआ, यहाँ पर शोषण हुआ या जो भी हुआ। तो थोड़ा इंतजार करना चाहिए अभी, पहले एक बार इनको समझना चाहिए कि कानूनी प्रतिक्रिया कानून के हिसाब से होगी, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा।
आ, नहीं, टाइम तो लगता है ठीक है, लेकिन मान लीजिए अभी किसी बड़े राजनेता की बेटी के साथ ऐसा होता तो ये प्रक्रिया बुलेट ट्रेन की तरह से भाग रही होती पहलवान गुजर, पता है?
नहीं बिल्कुल अभी भी को- नहीं नहीं अभी
और हो सकता है जहाज की तरह भाग रही होती। इसलिए हमको ना समझाओ कि जांच है, जांच प्रक्रिया चलेगी, हमको मालूम है प्रक्रिया क्या होती है।
नहीं, मैं आपको समझा नहीं रहा हूँ। नहीं नहीं प्रक्रिया हम समझा नहीं रहे हैं आपको। आपको इसमें अभी ये गहराई में आपको पता नहीं है। अभी जब इस चीज का जांच का फैसला होगा एक बार हम एक बार फिर डिबेट करेंगे इस बारे में। अभी इसमें बहुत सारे पेच हैं जो अभी सामने आए नहीं है, क्योंकि मैं कुश्ती से जुड़ा हूँ और ना मैं अभी बोल सकता हूँ इस मंच पे कि क्या दिक्कत है।
नहीं नहीं केसरी जी पे ठीक है भाई, केसरी जी ठीक है, मुझे मेरी रुचि कुश्ती के पेच में एक राई रत्ती नहीं, ठीक। ये मेरी रुचि, मैं एक मिनट एक मिनट, मुझे ये बात, ये अभद्रता मंजूर नहीं कि कोई आरोप लगाए आप ये बोलिए हम निर्दोष हैं, आप ऐसे मुस्किया मुस्किया बोलेंगे कब हुआ, ये दादा कोंडके की फिल्म बना रहे हो, अब हमको समझा रहे हो कुश्ती का पेच है, ये कुश्ती है,
आपको मैं भी ऐसे तो आप पहले नहीं नहीं अब आपको समझा नहीं रहे हैं। सुनो मेरी बात, आप तो चिल्लाओगे तो वो चीजें ठीक थोड़ी हो जाएंगी।
अजब बात करते हो यार। नहीं अभी रुकना होगा, रुकिए। प्रियंका गुप्ता, प्रियंका गुप्ता, आ, एक हाइपोथेटिकल स्थिति के बारे में सोचते हैं, यही सवाल बरखा से भी लूंगा, हालांकि बरखा की लाइन लेंथ दूसरी, लेकिन फिर भी मेरा सवाल दोनों से यही रहेगा। हर मोहल्ले में रेप का आरोपी, ठीक, तखत लाए, चद्दर बिछाए, तकिया रखे और माइक लगाए और ये बोलना शुरू कर दे कब हुआ, कैसे हुआ, क्या क्या हुआ, पूरा बताओ ना, तो देश की स्थिति क्या बनेगी?
क्योंकि जो सांसद करता है इसका मतलब जनता को भी करना चाहिए, नहीं?
अमिताभ जी, शर्मनाक है ये, बिल्कुल बेहद शर्मनाक है। और मुझे लगता है कि इस, इस मंच पर बैठे यहाँ पर जितने भी पैनलिस्ट हैं उन सबको इसकी आलोचना करनी चाहिए। और उनकी, उनकी किस में रुचि है मुझे नहीं पता, पर मुझे बहुत बुरा लग रहा है। मैं एक बात ये भी कहना चाहूंगी, आज बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की किस तरह से धज्जियां उड़ गई हैं वो साफ। और आप देखिए विश्व के पटल पे किस तरह से भारत की जो, जो छवि खराब हो रही है, तो साफ जाहिर है कि ये वो बच्चियां हैं जो लगातार एक महीने से अपनी जो है एफ I R दर्ज करने के लिए कह रही है, एफ I R दर्ज नहीं हो पा रही। तब इसको कोर्ट में जो है इंटरवीन करना पड़ा, तब जाके उनकी पास्को एक्ट के थ्रू एफ I R दर्ज हुई। और आप बताइए कि उस पहलवान जो आरोपी है, जो आरोपी है और इस देश के सांसद हैं, और मैं समझती हूँ कि एक बहुत बड़ा पद है, वो अपने पद पर आज भी बने हुए हैं और पद की गरिमा देखिए किस तरह से वो धूमिल कर रहे हैं कि वो पूरी तरह से मंच पे खड़े होकर इस तरह की अभद्र भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या उनके घर में बच्चियां नहीं है? क्या उनके घर में महिलाएं नहीं है? और वहां पर बैठे जितने लोग हैं, क्या उनके घर में महिलाएं नहीं है? मैं समझती हूँ कि ये शर्मनाक है और पानी में डूब मरने जैसे हालात है भारतीय जनता पार्टी के लिए, अगर वो भारतीय जनता पार्टी के सांसद आज भी बने हुए हैं, उसी पद पर हैं तो। दूसरी चीज मैं ये भी कहना चाहूंगी कि आज ये सांसद खुले मंचों पर बैठकर भाषणबाजी कर रहे हैं और वो बच्चियां जंतर मंतर पर बैठकर रो रही हैं, सिसक रही हैं, उनकी आवाज सुनने के लिए जो है लोग दूर दूर से चले आ रहे हैं। और आज क्या है, कोई भी भारतीय जनता पार्टी की महिला नेता या मंत्री निकलकर सामने आई जो बड़े बड़ी बातें करा करती थी, महिलाओं के बारे में बड़े बड़े भाषण मंचों पर बैठने से नहीं होगा, आपको जमीन पर उतरकर काम करना पड़ेगा।
ठीक ठीक
मैं सही गलत का फैसला नहीं करने को कह रही हूँ, पर मैं ये जरूर कह रही हूँ कि कम से कम उनकी आवाज सुननी चाहिए।
जी
प्रधानमंत्री जी को एक फोन नहीं करने में क्या ऐतराज था?
ठीक
प्रधानमंत्री जी कितनी दूर है जंतर मंतर से?
जी ठीक बात प्रियंका जी, आएंगे दोबारा आएंगे अकबर।
और आप जब बच्चे बच्चे पदक लेकर आते हैं।
बरखा त्रेहन, ठीक है प्रियंका जी, बरखा त्रेहन, मेरा सवाल बहुत सीमित है। आज आपका जो है वो है जो आप अभियान चलाती है उस मिजाज का नहीं है, सवाल बड़े सीमित है, उसी पर हम लोग रहेंगे। जब बृजभूषण कहते कैसे कैसे हुआ, तो वो क्या जानना चाहते हैं, क्या बताएं आके लड़कियां माइक पर? यौन शोषण का आरोप है और इसमें अगर आरोपी पूछता है कि कैसे कैसे हुआ ये बताओ, क्या जानना चाहते हैं बृजभूषण? बरखा त्रेहन
जी अमिताभ जी, पहले तो मैं यहाँ से शुरुआत करना चाहूंगी।
जी।
एक रिबटल है जो मेरे से पहले प्रियंका जी ने बोला कि प्रधानमंत्री बहुत पास हैं, तो प्लीज प्रधानमंत्री को हर जगह पे ड्रैग करना बंद करिए। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान उन्होंने बहुत अच्छा चलाया था, इसमें हम सभी बेटियों को फक्र होना चाहिए, लेकिन हर केस में हम उन्हें ड्रैग नहीं कर सकते क्योंकि ये केस अभी कोर्ट में गया है, तो कोर्ट इसका निर्णय करेगी, प्रधानमंत्री निर्णय नहीं करेगी। अब रही बात
नहीं नहीं बरखा जी, हम आज कोर्ट की बात ही नहीं कर रहे, हम तो आज ये कह रहे हैं, एक मिनट ब्रजभूषण, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, ब्रजभूषण जब मंच से कहते कैसे कैसे हुआ, क्या क्या हुआ, वो क्या जानना चाहते हैं, इस पर इनलाइटन करो जरा।
जी, जब बृजभूषण ये कहते हैं तो ये सवाल बेहतर बृजभूषण जवाब दे सकते हैं, लेकिन जो मेरी समझ है मैं वो ये कह सकती हूँ कि बयानबाजी से उन्हें अभी बचना चाहिए, क्योंकि अभी अगर अभी वो कुछ भी करते हैं सारे देश की निगाहें उनकी तरफ है।
जी
अभी वो बिल्कुल राक्षस रावण की तरह पेश किए गए हैं, क्योंकि हम कभी भी चाहते ही नहीं थे कि इसकी जांच हो। जितने भी पैनलिस्ट के साथ मैं अभी तक बैठी हूँ, कभी मैं नहीं सुनती जो वो कोई ये बोले कि निष्पक्ष दोनों तरफ से जांच होनी चाहिए, सबकी बात सुनी जानी चाहिए, दोनों को मौका देना चाहिए अपनी सफाई का। जी वो कसूरवार है या नहीं ये तो कोर्ट तय करेगी, हम और आप जज नहीं बन सकते, लेकिन उन्हें मौका देना चाहिए और उन्हें बयानबाजी से बचना।
ठीक, बरखा जी ठीक, बरखा त्रेहन, एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुकिए, मैं फिर बातें कहता हूँ, नहीं तो सारे पैनलिस्ट ज़्यादातर वही बात दोहराएंगे, वो ठीक नहीं है। हम जानते हैं क्यों दोहराई जा रही है, लेकिन वो मैं गली बंद कर देता हूँ। मेरिट पर कोई नहीं फैसला करेगा, सिर्फ अदालत फैसला करेगी। देश कानून से चलेगा, जांच तेज होनी चाहिए, सारे पक्षों के सारे तथ्य जांच के सामने आने चाहिए, देश के सामने न्याय होता दिखना चाहिए, आदि आदि। ठीक, अब इसको दोहराना नहीं प्लीज कोई, ठीक। लेकिन आज की बहस का लाख टके का सवाल, क्या किसी ने किसी रेप के आरोपी, आरोपी शब्द, इसलिए जिन लोगों की भावनात्मक लगाव बृजभूषण जी से हो वो लोग एकदम उत्तेजित ना हो, इसलिए मैं फिर कह दूं आरोपी, और आरोपी वो टेक्निकली है, एफ I R में उनका नाम है आरोपी में, इसलिए ठीक। आरोपी जिन लोगों की बृजभूषण जी के प्रति ज्यादा संवेदनाएं हैं वो अपने को धैर्य में रखें, इसलिए ऐसा कह रहा हूं। क्या किसी ने किसी ऐसा सुना आज तक? अवधेश जी अगर सुना हो, मेरे सवाल पर रहिएगा, अगर सुना हो तो मुझे वो दृष्टांत बताइए जब किसी ने जिस पर रेप के आरोप लगे हो, यौन शोषण के, उसने मंच पर जनता के बीच में ऐसे फिल्मी अंदाज में, दादा कोंडके के अंदाज में ये वाक्य उच्चारित किए हों, बताइए, उदाहरण दीजिए।
देखिए अमिताभ जी, पहले तो मैं प्रियंका जी की बात का एक मिनट का जवाब दे दूं, उसके बाद मैं आपकी बात का जवाब।
नहीं नहीं, प्रियंका जी की बात का बाद में जवाब दीजिएगा, पहले मेरी बात का जवाब दीजिए।
मैं मैं इसी पे आ रहा हूँ, मैं इसी पर आ रहा हूँ।
जी
प्रियंका जी ने जो कहा कि जंतर मंतर पे जो बेटियां बैठी हैं उनकी किसी को फिक्र नहीं है, इनसे पूछिए राजस्थान में इनकी सरकार है, किशन पोल एक जगह है, वहां पे मुस्लिम हिंदू बहनों के बहन बहन बेटी के साथ अत्याचार कर रहा है वहां का जो पार्षद है फरीद कुरैशी, उसके ऊपर कांग्रेस की पार्टी क्यों नहीं बोलती? उसके ऊपर प्रियंका गुप्ता जी क्यों नहीं बोलती?
जी
उसके ऊपर राहुल गांधी जी क्यों नहीं बोलते?
ये हिंदू नहीं है, ये बेटियां हिंदू नहीं है, अंधे हो चुके हैं आप लोग, अंधे भी
यहाँ जो है, यहाँ जो बैठे हुए जंतर मंतर पे, जिनका पूरी जांच चल रही है, उनके ऊपर भी
चलिए, उनकी बात का जवाब हो गया ना भैया, उनकी बात का जवाब, आप मेरी बात का जवाब दे दो। अवधेश उपाध्याय, उनकी बात का उपाय हो गया, अब मेरी बात का जवाब दे दो।
अरे बात जिस बात पर मुद्दा चल रहा है, मैं अमिताभ जी यही कह रहा हूँ, जो वो मत कीजिए, ये भड़काने वाली बात मत कीजिए जो कांग्रेस करती हुई आ रही है।
नहीं नहीं, उनकी बात का जवाब हो गया, अब मेरी बात का जवाब दे दो। अवधेश जी, अब मेरी बात का जवाब दे दो, उनकी बात का जवाब आ गया, बड़ी ताकत से दे दिया आपने जवाब।
जी मैं मैं उसका जवाब दे रहा हूँ। देखिए अमिताभ जी,
अब मेरी बात का जवाब दे दो।
मैं मैं जी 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 जी
मेरा सवाल तो बड़ा मासूम है। ऐसा कोई उदाहरण जहां तखत डाल के मंच बना के माइक पर यह पूछा हो कैसे कैसे हुआ, कब कब हुआ, क्या क्या हुआ।
बिल्कुल।
मुझे तो लग रहा था फिल्म चल रही है कोई सी ग्रेड की।
देखिए अमिताभ जी, आप बहुत ही वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपको हर चीज की जानकारी होती है।
जी
रही बात चंद्रभूषण जी की, जो उन्होंने कहा है,
अरे ये सुन के आपको जानकारी नहीं हुई क्या? गजब कर रहे हो भाई, इसमें कौन सा रहस्य रोमांच है जो आपको समझ नहीं आया?
नहीं जानकारी मैं वही बता रहा हूँ, बृजभूषण जी ने जो बात कही है वो किस परिस्थिति में कही है वो वही बता सकते हैं मुझसे ज्यादा।
जी यार गजब करते हो आप, इनका वीडियो नहीं देख रहे हो, परिस्थिति आपको नहीं दिख रही।
किस परिस्थिति में की है, मैं मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने सही कहा या गलत कहा है, लेकिन किस परिस्थिति किस परिस्थिति में उन्होंने ये बात कही है वो ये खुद बता सकते हैं अच्छी तरह से।
गजब बात। ना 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 अवधेश जी, अगर अब रुकना होगा, अब रुकना होगा।
लेकिन
अगर सार्वजनिक जीवन में हम काले को काला और सफेद को सफेद कहने का नैतिक साहस नहीं रखते तो मान लेना चाहिए देश बहुत गंभीर परिस्थिति में फंसा है, चाहे भाजपा हो चाहे कांग्रेस। अगर अब उपाध्याय को ये संकोच है कि क्या बोले, वो इस इस आड़ में छुपा छुप रहे हैं अपने को कि पता नहीं किस परिस्थिति, अरे परिस्थिति तो सबको पता है क्या परिस्थिति है, कोई गुप्त परिस्थिति है इसमें? गजब बात करते हो यार। उनका चेहरा नहीं देख रहा, मुस्कुरा मुस्कुरा कैसे पूछ रहे क्या क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ। मुझे तो लगा दादा कोंड के। उसके बाद अगर आप आप मैं समझ नहीं पा रहा भारतीय जनता पार्टी के प्रतिनिधि को क्या हो गया। अगर आप पूरे साहस के साथ ये कह पाए कि बृजभूषण ने अभद्रता की तो कौन सा आसमान गिर पड़ेगा? भाजपा बृजभूषण के भरोसे है क्या? ये बृजभूषण चेहरा है भाजपा का? अजब लोगों। अभी कल भाजपा को भाजपा निकाल दे तो अवधेश जी सबसे पहले कहेंगे हाँ बृजभूषण बहुत अभद्र थे, ठीक ना। ये मत करिए, इससे चेहरा खराब होता है। कहीं तो लाइन लेंथ लो यार। छोड़िए। वरुण गुर्जर, नहीं को मैं सारी पार्टियों के नेताओं के लिए कह रहा हूं, उनकी पार्टी में चोर भी है तो वो कहेंगे ये साधु है,
डरे हुए लोग।
ये डरे हुए जो कह रहे हैं, इनसे पूछिए कितने डरे हुए हैं राजस्थान में।
वो पार्टी छोड़ दे तो कहेंगे ये महाचोर है। ये तरीका ठीक नहीं। ठीक, अपनी पार्टी में भी चोर को चोर कहना सीखिए, अपराधी को अपराधी कहना सीखिए।
लेकिन बीजेपी का है बृजभूषण, इसीलिए तो डिस्कशन भी है। लेकिन बीजेपी से है इसीलिए तो डिस्कशन भी है, इसीलिए तो इतनी इतनी सुर्खियों में है।
हाँ ठीक ठीक।
B J P versus rest.
नहीं नहीं बरखत रहन, एक मिनट, मैं आपसे ही सवाल ले लेता हूं। सारी कहानी एक तरफ, क्या कि क्या होना चाहिए नहीं होना चाहिए, this that सब छोड़ दीजिए, सिर्फ एक लाइन पर केंद्रित रखिए। क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ, कब कब हुआ, कैसे कैसे हुआ, ये तो बताओ। इस बात का मतलब क्या है? सिर्फ एक लाइन पर, जब इसी पर बहस है, बाकी कहानी पर बहस नहीं कि मोदी जी को ड्रैग करें नहीं करें, या कांग्रेस में क्या हो रहा है, राजस्थान में क्या हुआ, तमिलनाडु में क्या हुआ, बहस नहीं आज।
आज बहस सिर्फ इस लाइन पर है, क्या कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, अच्छा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी छोड़िए, पार्लियामेंट के मेंबर तो ये चाहे मान लो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से हैं, वहां पंद्रह लाख वोटर, ये तो देश भर की कुश्ती के सारे संघों के महासंघ के अध्यक्ष थे। जो आदमी मंच पर इतनी अभद्र बात बोल सकता है बरखा, वो मन, वो कमरे में क्या बोलते होंगे, इस बात की गारंटी आप लोगी? बताओ।
मैंने तो शुरुआत में ही अमिताभ जी कह दिया कि इनको बयानबाजी से बचना चाहिए था, ऐसी बयानबाजी शोभा नहीं
नहीं आप गारंटी लेंगी? अरे गजा ना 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 ना, आप भी मीठा मीठा गप कर रही हो, बयानबाजी नहीं है ये, ये अभद्रता है।
ये बयानबाजी है, ये ये बयानबाजी है जिसकी अभद्रता है, ये ये नहीं करनी चाहिए थी, इनको बचना चाहिए।
नहीं
अभी केस कोर्ट में है, कोर्ट का फैसला आने दीजिए। अगर ये उसमें बाइज्जत बरी होते हैं फिर ये जो मर्जी कहें, लेकिन अभी इनको ये सब कहने की कोई जरूरत
नहीं ना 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 ना, बाइज्जत बरी होने के बाद भी आपको महिलाओं के मंच से अपमान करने का अधिकार किस कौन देता है? मैंने तो ऐसे आज तक कानून की धारा देखी नहीं कि बाइज्जत बरी हो गए फिर सबकी मां बहन करेंगे जाके मंच से, ऐसा तो कहीं लिखा नहीं।
नहीं। नहीं, मैं सब मैं आप आप गलत समझ रहे हैं। मैंने कहा अपने केस के ऊपर टिप्पणी कर सकते हैं, अपने केस पे उनका हक है। अगर वो बाइज्जत जब बरी होते हैं तो अपने केस के ऊपर जो भी उनको हाईलाइट करना है, जो बातें रखनी है वो सार्वजनिक मंच पे रखते रहें।
ठीक ठीक जी जी
लेकिन जब कोर्ट उन्हें बाइज्जत बरी कर दे, अभी केस कोर्ट में उन्हें शांति बनानी चाहिए।
ठीक।